हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम विशेषण के बारे में पढ़ेंगे। विशेषण यानी कि एडजेक्टिव। विशेषण शब्द से ही पता चल रहा है, जो शब्द किसी की विशेषता बताते हैं उसको हम विशेषण कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं पानी है ग्लास में, तो कैसा पानी है? साफ पानी। तो साफ जो शब्द है उससे हमें पता चल रहा है पानी के बारे में कि पानी की विशेषता क्या है, कि साफ है। तो ये इस शब्द को हम विशेषण बोलते हैं। पेड़ दिख रहा है, कैसा पेड़ है? लंबा पेड़ है, तो लंबा जो है वो विशेषण हो गया। लड़कियां हैं, कितनी लड़कियां हैं? तीन, तो तीन जो शब्द है वो विशेषण हो गया। तो पानी कैसा? साफ। कैसा पेड़ है? लंबा। कितनी लड़कियां हैं? तीन। तो ये जो साफ, लंबा, तीन, ये जो शब्द है ये हमें विशेषता बता रहे हैं, इसलिए इसको हम विशेषण कहते हैं। तो विशेषण क्या हुए? जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। तो कौन-कौन से ज़्यादातर हम विशेषण शब्द यूज़ करते हैं, प्रयोग करते हैं, जैसे ठंडा, गरम, गोरा, काला, बहादुर, छोटा, बड़ा, सुंदर, खट्टा, मीठा, धनी, गरीब, इस तरह के ये जो शब्द हैं ये सब विशेषण होते हैं। तो विशेष क्या है कि दोष या अवगुण यानी कि बुराई बताने वाले शब्दों को भी विशेषण ही कहते हैं। और विशेष्य क्या होता है? जो विशेषण शब्द जो होते हैं वो जिन शब्दों के बारे में हमें बताते हैं, जिन शब्दों की विशेषता बताते हैं, उसको हम विशेष्य कहते हैं। जैसे कि ऊंचा पर्वत, ऊंचा पर्वत है तो ऊंचा इसमें विशेषण है और पर्वत, ऊंचा किसकी विशेषता बता रहे हैं? पर्वत की, तो पर्वत विशेष्य है। इसी तरह लंबी लड़की में लंबी विशेषण हो गया और लड़की विशेष्य। शरारती लड़का में शरारती विशेषण है और किसके बारे में शरारती बताया जा रहा है? लड़का, तो ये विशेष्य हो गया। इसके बाद हम विशेषण के भेद पढ़ते हैं। विशेषण कितनी तरह के होते हैं? विशेषण पांच प्रकार के होते हैं। गुणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण और व्यक्तिवाचक विशेषण। तो बच्चों क्या-क्या चीज़ें पढ़ी हमने इस चैप्टर में? संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं और दोष या अवगुण यानी कि बुराई जो बताते हैं शब्द, उनको भी विशेषण ही कहा जाता है। और विशेषण जिन शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेष्य कहते हैं। और विशेषण पांच तरह के होते हैं: गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक, सार्वनामिक और व्यक्तिवाचक। तो अब हम इससे जुड़ी हुई कुछ एक्सरसाइज करते हैं। जैसे कि यहाँ पर सेकंड पार्ट में हमें चित्र देखकर बताना है कि सही ऑप्शन कौन सा है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं टमाटर है तो लाल टमाटर है। आइसक्रीम कैसी होती है? ठंडी है। बिल्ली कैसी है? काली है। इस तरह से हम उनको देखकर बता सकते हैं। अगले प्रश्न में हमें मैचिंग करनी है। जैसे खट्टे क्या? खट्टे अंगूर, कड़वा करेला, ईमानदार आदमी, हरी घास, चार पुस्तकें। इस तरह से हम उनको मैचिंग कर सकते हैं। अगले प्रश्न में हमें विशेषण और विशेष्य चुनकर बताने हैं। जैसे एक लीटर दूध ले आओ, तो एक लीटर क्या है? ये विशेषण है, एक लीटर। और क्या है एक लीटर? दूध, तो दूध हमारा विशेष्य हो गया। इसी तरह से रीमा लंबी है, तो लंबी क्या है? विशेषण है। और किस, कौन है लंबी, किसके बारे में बताया जा रहा है? रीमा के बारे में, तो रीमा विशेष्य हो गया। इसी तरह से बाकी के प्रश्न को भी आप कर सकते हैं। अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर सही विकल्प पर निशान लगाना है। विशेषता बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? विशेषण। विशेषण के कितने भेद होते हैं? पांच भेद होते हैं। कोयल का रंग कैसा होता है? काला होता है। तो इस तरह से बच्चों आपने समझा कि विशेषण क्या होते हैं और कितनी तरह के होते हैं। तो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.